हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी अच्छे ही होंगे। तो आज हम आप लोग के लाए हैं प्रैक्टिस सेट एक और ये हिंदी से संबंधित होंगे। तो आज हम हिंदी के प्रत्येक टॉपिक से एक एक प्रश्न को लेके आए हैं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। तो आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, सूर्य प्रतिदिन पूर्व में उग रहा है, वाक्य के किस अंश में, किस भाग में अशुद्धि है, यानी कि गलत है, त्रुटि है, उसी भाग को आपको चयन करना है। ठीक है, प्रश्न में दे दिया है कि सूर्य प्रतिदिन पूर्व में उग रहा है, आपको बताना किस पार्ट में एरर है। ऑप्शन में दिया प्रतिदिन में एरर है, सूर्य में एरर है, पूर्व में एरर है, उग रहा है में एरर। तो आपको तो वैसे पता चल जाएगा आपको, प्रतिदिन में तो कोई एरर नहीं होगा, ये तो होगा नहीं। सूर्य में भी कोई एरर नहीं है, पूर्व में इसमें भी कोई एरर नहीं है, एरर है डी वाला पार्ट में, इसलिए इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, क्योंकि आपको एरर ही ढूंढना था, गलती वाला पार्ट ढूंढना था, अशुद्धि वाला पार्ट। एरर कहाँ पे है कैसे पता चलेगा, उग रहा है कैसे गलत है, तो हम आपको बताते हैं। जो सूर्य है, सूर्य प्रतिदिन है, पूर्व नहीं है। सूर्य प्रतिदिन, सूर्य प्रतिदिन पूर्व, पूर्व में उग रहा है, यही है सेंटेंस, वाक्य। सूर्य प्रतिदिन पूर्व में उग रहा है, लेकिन यहाँ पे उग रहा है नहीं होगा, क्या होगा यहाँ पे, निकलता है या उगता है, निकलता है या उगता है, ये रहेगा, क्योंकि यह उगता है, उगता है, ठीक है, उगता है ये होगा या निकलता है। सूर्य प्रतिदिन पूर्व में निकलता है, क्योंकि ये चिरंतन सत्य है, यूनिवर्सल ट्रूथ है, मतलब डेली उसका काम है उगना, मतलब फिर डूबना। तो यहाँ पे डेली जब काम है, यूनिवर्सली ट्रूथ है, तो यहाँ पे उग रहा है नहीं होगा। उग रहा है मतलब क्या हुआ कि आज उगता है कल नहीं उगेगा, ऐसा कभी होता है? सूर्य आज उगा तो कल नहीं होगा, क्या करना है आज संडे है, आज छुट्टी है, आज हम भी नहीं उगेंगे, ऐसा नहीं होता। सूर्य का काम डेली उगना डूबना होता है, इसलिए यहाँ पे रहा है नहीं हो जाएगा, यहाँ पे उगता है या निकलता है, इसलिए इसका आंसर ऑप्शन डी हो गया। डी वाला पार्ट में एरर है। एरर कैसे था, कहाँ था, हम आपको बता दिए। I hope आप ये प्रश्न को समझ गए होंगे। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है, किसी तरह की जिम्मेदारी का ना होना वाक्यांश के लिए उचित लोकोक्ति है। किसी तरह की जिम्मेदारी का ना होना किस लोकोक्ति का अर्थ होता है? किसी तरह की जिम्मेदारी का ना होना। हम लोग मुहावरे एवं लोकोक्तियाँ पढ़ते हैं, तो यहाँ लोकोक्तियाँ बताना किस लोकोक्ति का अर्थ होता है कि किसी तरह का जिम्मेदारी का ना होना। आम के आम गुठलियों के दाम, एक पंथ दो काज, आगे नाथ ना पीछे पगहा, आंधों में काना राजा। ये तो होगा नहीं, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। मतलब आगे नाथ ना पीछे पगहा मतलब क्या होता है कि किसी तरह का जिम्मेदारी का ना होना ना, जिसके आगे नाथ ना पीछे पगहा, उसको किसी भी तरह का जिम्मेदारी नहीं है, इसलिए याद रखिएगा इसका आंसर ऑप्शन सी हो गया।
आप लोग वैसे भी कर लीजिएगा क्या, किसी तरह की जिम्मेदारी ना होना, जिसका आगे ना ना पीछे पगा रहता उसी उसी को ना किसी भी तरह का जिम्मेदारी ना होता, भर दिन इधर उधर करते रहता, उसको कोई भी तरह की जिम्मेदारी है ही नहीं। तो इसलिए इस लोकोक्ति का अर्थ है, किस लोकोक्ति का? आगे ना ना पीछे पगा का अर्थ होगा किसी तरह की जिम्मेदारी का ना होना, इसलिए इसका आंसर ऑप्शन सी हो गया। नेक्स्ट है कि दिए गए वाक्यांश के लिए एक सार्थक शब्द का चयन कीजिए जिस जिसे कहते हैं जिसे मर जाने की कामना हो उसे हम लोग क्या बोलेंगे। अनेक शब्दों के बदले एक से एक शब्द से संबंधित प्रश्न है, अब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जिसे मर जाने की कामना हो उसे हम लोग क्या बोलेंगे। ऑप्शन में दिया है मुमूर्ष, मुमूर्षा, मुमुक्षा, मृत्युंजय। ये चारों वर्ड बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चारों वर्ड को हम बता रहे हैं, आप लोग ध्यान से देखते चलिएगा। पहले हम इसका आंसर जान लेते हैं, ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मुमूर्ष। जिसे मर जाने की कामना हो उसे हम लोग बोलेंगे मुमूर्ष। क्या? मुमूर्ष। ऑप्शन बी बी में दिया है मुमूर्षा। मुमूर्षा किसे कहेंगे? मरने की इच्छा, मरने की इच्छा उसे बोलेंगे मुमूर्षा। मरने की इच्छा मुमूर्षा। और जिसे मर जाने की कामना हो उसे बोलेंगे मुमूर्ष। और मुमूर्षा जिसे मरने की इच्छा हो। उसके बाद ऑप्शन सी में दिया मुमुक्षा, मुमुक मुमुक्षा ये दिया है। उसके बाद क्या दिया है? मृत्युंजय। ठीक है, यहाँ मुमुक्षा नहीं, यहाँ मुमुक्षु कर लीजिए। रुकिए थोड़ा इसको यहाँ चेंज होगा, यहाँ टैपिंग में एरर हो गया, इसको यहाँ हटा दीजिए। यहाँ पे आप क्या कर लीजिएगा, मुमुक्षु। क्या? मुमुक्षु। इसका अर्थ समझिए क्या होता है मुमुक्षु का। रेड से लिखते हैं। मुमुक्षु का अर्थ होता है मोक्ष की कामना करने वाला, उसे बोलेंगे मुमुक्षु। मोक्ष की कामना करने वाला, मोक्ष की कामना करने वाला मुमुक्षु। मृत्युंजय, मृत्युंजय तो जिसे क्या मृत्यु के मृत्युंजय किसे कहेंगे कि मृत्यु को जीतने वाला को हम बोलेंगे ना मृत्युंजय। मृत्यु को, मृत्यु को जीतने वाला, मृत्यु को जीतने वाला को बोलेंगे मृत्युंजय। मोक्ष की कामना करने वाला को मुमुक्षु, मरने की इच्छा मुमूर्षा, जिसे मर जाने की कामना हो मुमूर्ष। चारों वर्ड बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चारों का मीनिंग आप याद रखिएगा किसे हम लोग क्या बोलेंगे। नेक्स्ट है कि इनमें से कौन सी भाषा संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं है। तो बता दें संविधान में वर्तमान में बारह अनुसूची है। कितने अनुसूची है? बारह अनुसूची है। भाषा की चर्चा आठवीं अनुसूची में है, आठवीं अनुसूची में भाषा की चर्चा है। और हमारे संविधान में आठवीं अनुसूची में कुल कितने भाषाएं हैं? बाईस भाषाएं। कितने भाषाएं हैं?
बाईस भाषाएं हैं। अब आपको बताना है कि संविधान की जो आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाएं हैं, बाईस भाषा में से कौन सी भाषा शामिल नहीं है, उसी भाषा को आपको चयन करना है। ऑप्शन में दिया मणिपुरी, ये भी शामिल है, संथाली भी शामिल है, मराठी भी शामिल है, लेकिन भोजपुरी शामिल नहीं है, इसलिए इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा भोजपुरी। भोजपुरी भाषा ये शामिल नहीं है भारत देश के संविधान की आठवीं अनुसूची में, याद रखिएगा। इसका आंसर ऑप्शन बी हो गया। एक भोजपुरी शामिल नहीं है, ऑप्शन में बहुत बार कंफ्यूज कर जाए, एक, एक भोजपुरी हो गया, ए, एक राजस्थानी हो गया, राजस्थानी एक हो गया, एक भोजपुरी, ये दोनों भाषा संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं है, याद रखिए। ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये दोनों बहुत बार ऑप्शन में दे देगा तो बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज कर जाते हैं, याद रखिएगा, ना भोजपुरी है ना राजस्थानी है। नेक्स्ट है, माता ने बालक को लड्डू से प्रसन्न किया, खुश किया। माता ने बालक को लड्डू से प्रसन्न किया, इस कथन में लड्डू से क्रिया संपन्न होने का भाव प्रकट होता है, अतः जो शब्द क्रिया के साधन को प्रकट करता है उसे कौन सा कारक कहा जाता है। ठीक है, लड्डू से प्रसन्न किया बालक को माता ने, तो लड्डू से, से आ गया, आपको बताना कौन सा कारक है। तो कारक के आठ भेद हैं, सभी भेद मतलब कारक के जो आठ भेद है, आठों भेद का विभक्ति चिन्ह आप याद कर लीजिएगा, चिन्ह याद रखिएगा तो आराम से बन जाएगा। जिस तरह करण है, करण का चिन्ह क्या होता है, कर्ता ने कर्म को करण से, करण का चिन्ह से होता है, कर्म का चिन्ह को होता है। विभक्ति संप्रदान का होता है को के लिए, को के लिए। अपादान का चिन्ह क्या होता है, से, जहाँ अलगाव बिछड़ाव बात है ना, पेड़ से पत्ता गिरता है तो वहाँ से। तो याद रखिए करण में ऐसा नहीं होता है, अपादान में होता है, करण में सटा हुआ रहता है, अपादान में बिछड़ा हुआ, लेकिन दोनों का चिन्ह से है। तो यहाँ पे लड्डू से प्रसन्न किया, जब को, कोई किसी को किसी से किसी चीज़ से प्रसन्न किया जाता है, खुश किया जाता है, तो वहाँ करण कारक होता है। अलगाव, अलगाव का बात नहीं हो रहा, बिछड़ाव का बात नहीं हो रहा है, ठीक है, इसलिए इसका आंसर ऑप्शन ए हो गया करण कारक। नेक्स्ट है अष्टादश पुराण है। अष्टादश क्या है, पुराण है। इस वाक्य में अष्टादश जो आया है किस प्रकार का विशेषण है, अष्टादश किस प्रकार का विशेषण है, परिमाणवाचक, सर्वनामिक, संख्यावाचक, गुणवाचक। जिसके, जिस वर्ड के शुरू में संख्या आ जाए, नंबर आ जाए, तो वह संख्यावाचक हो जाएगा। यहाँ अष्टादश, अष्टादश जिस तरह आएगा त्रिभुज, हम बोलेंगे क्या, त्रिभुज। त्रिभुज में शुरू में क्या त्रि, त्रि तीन आया, उसी तरह अगर चतुर्भुज लिखेंगे, क्या लिखेंगे, चतुर्भुज, यानी इसमें शुरू में चार आया, पंचभुज पांच आएगा। ऐसे करके शुरू में अगर संख्या आ गया तो समझ लीजिए वो संख्यावाचक विशेषण है। यहाँ अष्टादश आ गया है, इसलिए यहाँ पे ये परिमाण नहीं होगा, नापने तोलने तोलने वाला बात नहीं हो रहा, सार्वनामिक भी नहीं होगा, गुण के बारे में यहाँ बात नहीं करा किया जा रहा है। अष्टादश पुराण है, यहाँ संख्या वर्ड संख्या अगर पहले आ जाएगा वर्ड के पहले तो वह संख्यावाचक विशेषण हो जाएगा, इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। लेकिन समास में अगर ऐसे ही रहेगा संख्यावाचक मतलब वर्ड जैसा त्रिभुज चतुर्भुज रहेगा तो समास में द्विगु समास होगा। द्विगु समास का मतलब उसका डेफिनेशन क्या है कि शब्द के पहले संख्या आना चाहिए, त्रिभुज पंचभुज अठन्नी चवन्नी तीन चार आठ पाँच नौ दस ऐसे अगर आएगा तो समझिए वो द्विगु समास है वो समास में। लेकिन विशेषण में अगर ऐसा वर्ड आ जाए जिसके पहले संख्या हो तो वो संख्यावाचक विशेषण हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित मुहावरे में कौन सा विकल्प किसी का काम निपटा देने का भाव को प्रकट करता है? प्रश्न समझिए, किसी का काम निपटा देने का भाव को प्रकट करता है, कौन सा मुहावरे का अर्थ होगा? चलता करना, चाल करना, चाल में आना, चंपत होना। चंपत होना भाग जाना ये नहीं होगा, चाल में आना ये भी नहीं होगा, चाल करना ये भी नहीं होगा। इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, चलता करना ना, किसी को चलता कर दिया, उसको जो उसका जो काम था वो कर दिया, उसको पैसा रुपया दे दिए, उसको भगा दिए, मतलब उसको क्या कि उसका काम निपटा दिए, उसको पैसा मतलब दे दिए जो था उसको चलता कर दिए। मतलब ये हुआ ना कि किसी किसी काम का निपटा देने, निपटा देना यानी कि चलता कर देना, किसी काम को आप निपटा दिए यानी उसको चलता कर दिए, उसका काम को निपटा दिया आप, तो इसका अर्थ हो जाइए चलता करना होगा इसका। नेक्स्ट है, जिस समास में पूर्व पद अव्यय हो वह किस प्रकार का समास कहलाता है? जिस समास में पूर्व पद अव्यय हो तो अव्ययीभाव समास कहलाएगा, द्विगु नहीं होगा, बहुव्रीहि भी नहीं होगा, कर्मधारय नहीं होगा। इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, अव्ययीभाव। बहुत आसान था, ये डेफिनेशन से यह प्रश्न पूछा गया था, जिस समास में पूर्व पद अव्यय हो उसे अव्ययीभाव समास कहेंगे। नेक्स्ट है, दिए गए शब्दों का विलोम चुने, यानी कि उल्टा चुनना है, विपरीतार्थक शब्द चुनना है। वर्ड है निर्मल, निर्मल, निर्मल मतलब साफ सुथरा, निर्मल, उसका उल्टा क्या होगा? गंदा। तो बता दे निर्मल मतलब क्या होता? साफ सुथरा, उसका उल्टा होगा गंदा। तो निर्जल नहीं होगा, कमजोर नहीं होगा, ताकतवर नहीं होगा। मलिन, मलिन का भी मतलब क्या होता है? गंदा, मैला, ठीक है, याद रखिएगा। तो निर्मल मतलब साफ सुथरा, उसका उल्टा गंदे होगा ना, तो इसका आंसर आंसर जो होगा ऑप्शन सी हो जाएगा, मलिन। निर्मल का उल्टा मलिन। नेक्स्ट है, जनता मुझसे पूछ रही है क्या बतलाऊं, जन कवि हूं मैं साफ कहूंगा क्यों हकलाऊं। पंक्तियां किसकी है, यानी किस कविता की पंक्तियां ये है? जनता मुझसे पूछ रही क्या बतलाऊं, जन कवि हूं मैं साफ कहूंगा क्यों हकलाऊं। ये जो लाइन लिया गया है, ये पंक्ति, ये कविता है जन कवि हूं मैं, जन कवि हूं, जन कवि हूं मैं, इस कविता से ये पंक्तियां को लिया गया है। और ये कविता किसके हैं आपको ये बताना था। ऑप्शन में दिया है मुंशी प्रेमचंद, महादेवी वर्मा, जयशंकर प्रसाद, नागार्जुन। तो इसका आंसर जो होगा ऑप्शन डी हो जाएगा, नागार्जुन।
जन कवि हूँ मैं, इस कविता के लेखक है नागार्जुन। इसी कविता से ये पंक्तियां लिया गया है कि जनता मुझसे पूछ रही क्या बतलाऊं, जन कवि हूँ मैं साफ कहूँगा क्यों हकलाऊं। याद रखिएगा जयशंकर प्रसाद के बहुत इंपॉर्टेंट रचना है क्या, कामायनी, कामायनी जयशंकर प्रसाद के हैं। तितली भी जयशंकर प्रसाद के हैं, एग्जाम में पूछा गया प्रीवियस ईयर में, bihar civil court के एग्जाम में, तितली जयशंकर प्रसाद के हैं। और महादेवी वर्मा का तो पता है यामा, याद रखिएगा इसका, दीपशिखा, यामा, सांध्य गीत, मुंशी प्रेमचंद का गोदान याद रखिएगा, सबका बताइए दिए। नेक्स्ट है, जिन पंक्तियों में नायक नायिका का मिलन हो वहां रस की दृष्टि से कौन सा श्रृंगार होता है, श्रृंगार होता है। जहां पे नायक नायिका का मिलन होता है उसे कौन सा श्रृंगार बोलते हैं, संयोग, मिल रहा है, संयोग हो रहा है। जहाँ बिछड़ेगा नायक नायिका, जहाँ पे बिछड़ेगा अलग होगा तो वहाँ वियोग हो जाएगा, वियोग श्रृंगार। जहाँ मिलन होगा तो संयोग श्रृंगार। याद रखिएगा यहाँ पे मिलन हो रहा है इसलिए इसका आंसर ऑप्शन बी हो गया। ये आज का लास्ट प्रश्न है, जिन ढूंढा तीन पाइया गहरे पानी पैठ, लोकोक्ति का क्या अर्थ है? जिन ढूंढा तीन पाइया गहरे पानी पैठ, परिश्रम का फल अवश्य मिलता है, परिश्रम करते रहना, जल समाधि ले जाना, पानी में ढूंढना, तो ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी परिश्रम का फल अवश्य मिलता है। याद रखिएगा, इसलिए परिश्रम करते रहिए, आज ना तो कल परिश्रम का फल जरूर मिलेगा। इसका मतलब ये होता है कि जिन्हें ढूंढा तीन पाइया गहरे पानी पैठ, इस लोकोक्ति का अर्थ होगा परिश्रम का फल अवश्य मिलता है। तो फ्रेंड्स आज का प्रश्न बस यहीं तक था, सारे प्रश्न का हम बिल्कुल कॉन्सेप्ट के साथ बता दिए। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए तथा हमारा यूट्यूब चैनल crazygsadda को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए ताकि हर एक लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत आप तक पहुंच जाए। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो, धन्यवाद। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।